मुसलमान विश्व का दूसरा सबसे बड़ा दीन, जन्मस्थान सऊदी, वो जगह जहां आज जस्टिन बीबर का कॉन्सर्ट हो रहा है। सिनेमा हॉल्स खुलने लगे हैं, महिलाओं को कार चलाने की इजाज़त दी जा रही है, परंतु भारत जहां बड़ी आबादी है मुस्लिम समाज की, वहां एक आम मुसलमान एक हिंदू मंदिर के जीर्णोद्धार को साथ में बनी मस्जिद पर खतरा बता रहा है और रो रहा है। यह एक मनुष्य का सेंटिमेंट होता तो शिफ्ट डिलीट कर दिया जाता, परंतु यह सेंटिमेंट बड़ी संख्या में है। परंतु क्यों, क्या गलत है भारत के इस समाज विशेष के साथ जिनके लिए पूरा मंदिर गिर जाना बड़ी बात नहीं, परंतु उसी मंदिर के जीर्णोद्धार से खतरा महसूस होता है। सोच जो भारत को बहुत बहुत बीमार बना सकती है, इसी सोच की जड़ को खोदेंगे आज। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aaj ki Taza Khabar. जड़ खोदने से पहले एक आवश्यक सूचना, हमारी डॉक्यूमेंट्री the silence of swastika नए साल पर रिलीज होगी नए चैनल AKTK Documentary पर। लिंक पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में है। मिस करने के लायक माल नहीं है। बिना सेकंड लगाए पहले सब्सक्राइब करें और फिर आगे ये वीडियो देखें। तो दोस्तों, जड़ खोदने से पहले पौधे में लगाई जा रही खाद का विश्लेषण कर लेते हैं। kashi vishwanath corridor बनने पर कोलकाता से kashi आए एक मुस्लिम व्यक्ति को I feel pain you know वाली फीलिंग आई। क्लिप देखी ही होगी आपने, अगर नहीं देखी तो हल्का सा दर्शन दे देता हूं।
कोलकाता से आए थे, यहाँ विजिटर हैं, हम आए नमाज पढ़ने। हमको तो ये हालात देख के समझ में नहीं आ रहा कि मस्जिद को पूरा ढक दिया गया, मंदिर को इस तरीके से विशाल बनाया गया है। What is this? I am a tourist here, तो I can see the things, I feel the pain, you know. पहली बार आए हैं हम, पहली बार आए हैं और इस मस्जिद में पहली बार मैंने नमाज अदा की है। देख के जो दुख हुआ है, मैंने 40 साल की जिंदगी में ये दुख कभी मैंने उठाया नहीं था।
इमोशनल इमोशनल हो गए आप एकदम। एक मिनट रुकिए, एक मिनट।
भाई के आंसू पत्रकार दीदी के स्नेहिल स्पर्श से निकले या मंदिर की भव्यता को देखकर, यह ईश्वर जाने, परंतु ये अकेले ऐसे व्यक्ति नहीं थे। इस वीडियो में जिस भी व्यक्ति से प्रश्न पूछा गया उसका दर्द ऐसे ही दिखा, लेकिन इस वीडियो का उद्देश्य दर्द का कारण जानना है। क्यों उठा के ये दर्द? तो जी पेन फील करने वाले भ्राता जी ने खुद कहा कि मंदिर इतना विशाल बना दिया गया है और मस्जिद को ढक दिया गया है, इस वजह से यह दर्द हुआ है। जी हाँ, सही सुना आपने, मस्जिद वैसी की वैसी है, एक ईंट भी नहीं हिलाई गई है, परंतु मंदिर बड़ा बन गया है तो दर्द स्थान विशेष से प्रकट हुआ है। अगर मस्जिद पर कोई प्रहार होता तो इस दर्द का स्तर सारे मापक तोड़ देता। परंतु भाई साहब, जिस ज्ञानवापी मस्जिद की आप बात कर रहे हैं उसकी, अ, फोटो यह है। मस्जिद का पिछला हिस्सा आज भी उस मंदिर के अवशेष को दिखाता है जिसे तोड़कर यह मस्जिद बनवाई गई थी। प्रश्न यह कि क्या हिंदू समाज को I feel the pain you know कहना चाहिए इस टूटे हुए मंदिर को देखकर या नहीं? क्या है इस टूटे हुए मंदिर पर बनी मस्जिद की कहानी? तो जी, राजस्थान स्टेट आर्काइव्स जो कि बीकानेर में स्थित है, उसमें मुगल समय के औरंगजेब के दरबार के दस्तावेज रखे हुए हैं। उनमें kashi vishwanath mandir को तोड़कर मस्जिद निर्माण करने का फरमान आप अपनी स्क्रीन पर इस समय देख पा रहे होंगे। यह ऑर्डर अगस्त सोलह सौ उनहत्तर में दिया गया था, 1669 में, और फारसी में लिखा गया था। तोड़ते समय थोड़ी दीवार रह गई मंदिर की प्रमाण के लिए, इनके लिए क्यों ना पेन फील किया जाए? और क्या यह इकलौती ऐसी कहानी है? जी नहीं, औरंगजेब के दस्तावेज दिखा दिखाकर आज आपकी आंखें लाल कर दूंगा अगले अध्याय में। kashi vishwanath को तोड़ने का जो फरमान दिखाया वो इकलौता नहीं है। अभी आप अपनी स्क्रीन पर kashi के ही बिंदु महादेव मंदिर को तोड़ने का फरमान देख पा रहे होंगे। सितंबर सोलह सौ इक्यासी, 1681 में दिए गए इस फरमान को जो रास्ते में जो भी मंदिर दिखे उसे तोड़ने का फरमान है, देख सकते हैं। जून सोलह सौ इक्यासी में जगन्नाथपुरी मंदिर को तोड़ने का फरमान ये है। यह स्क्रीन पर इस समय जो है चित्तौड़ के तिरसठ, सिक्सटी थ्री मंदिरों को तोड़ने का आदेश है। यह है उदयपुर के जगन्नाथ राय मंदिर को तोड़ने का आदेश। जोधपुर के मंदिरों में मिली मूर्तियों से, जी हाँ मूर्तियों से जामा मस्जिद की सीढ़ियां बनाने का आदेश। कृष्ण जन्मभूमि यानी मथुरा के केशव राय मंदिर को धूल में मिला देने का आदेश ये है। शीतला माता जैसे मंदिरों पर हिंदू श्रद्धालु नहीं जा सकते, उसका फरमान ये है। कालकाजी मंदिर को तोड़ने का फरमान स्क्रीन पर देख सकते हैं। मंदिर तोड़ने के फरमान देखते देखते अगर आंखें लाल हो चुकी हों तो इनमें पैसे की चमक भी दिखा सकता हूं इन फरमानों के अंदर। औरंगजेब का यह फरमान है, ये कह रहा है कि अगर कोई हिंदू पुरुष कन्वर्ट हो जाता है इस्लाम के अंदर तो उसे चार रुपये मिलेंगे, और हिंदू महिला कन्वर्ट होती है इस्लाम के अंदर तो उसे दो रुपये दिए जाएंगे। यह फरमान गोलगप्पे के साथ मिलने वाले एक्स्ट्रा पानी की तरह है। ध्यान मंदिरों वाले फरमानों पर ही रखना। पूरी लिस्ट कवर करने में दिन बीत जाए, इसलिए सिर्फ उन महत्व के मंदिरों को यहाँ पर मैंने आपके सामने बताया है जिनका महत्व जो है वो उतना ही है जैसा मक्का का इस्लाम में है। अब इन सारे मंदिरों के मलबे पर मस्जिदें बनी हुई हैं, क्या करें? क्या हिंदू समाज को पेन फील करने का अधिकार है? क्योंकि भ्राता जी को तो कोई बड़ा मंदिर बन गया इसी से पेन फील हो रहा है, और मंदिर बड़ा बना कैसे आखिर? तो जी सिर्फ तिरुपति मंदिर हर वर्ष 650 करोड़ से अधिक दान प्राप्त करता है हिंदू संप्रदाय से, जो सरकार के पास जाता है। ऐसे हजारों मंदिर हैं। इस दान से केवल 400 करोड़ लेकर एक हिंदू मंदिर की भव्यता पर अगर लगा दिया गया है तो स्थान विशेष में लौंगदा बच्चा। परंतु ऐसे मंदिर तोड़ू फरमान पर और फरमान देने वाले औरंगजेब पर ऐसे भूतिए या भारत का मुस्लिम समाज क्या राय रखता है, वो अगले अध्याय में देखते हैं। वीडियो में हमें देखना था कि भारत के मुस्लिम समाज के साथ भाई आखिर क्या गड़बड़ है, तो हमने वहां तक पहुंचने के लिए औरंगजेब के मंदिर तोड़ू फरमान देखे, परंतु ऐसे नॉन मर्द औरंगजेब को भारत के मुस्लिम मौलाना पता क्या मानते हैं, देखिए जरा।
मौलाना साहब सीधा सवाल किया एज अ मुस्लिम, आप सच बोले मैं भी बोलूंगा।
जी।
मोहम्मद बिन कासिम को आप हीरो क्यों मानते हैं?
देखिए, उनकी तारीख को आपने क्या पढ़ा है, हमने क्या पढ़ा है, ये तो हम जानते हैं।
आप क्यों उसको हीरो मानते हैं?
अरे कमाल की बात कर रहे हैं, हम तो ये मान रहे हैं कि उन्होंने किसी के ऊपर जुल्म नहीं किया।
मोहम्मद बिन कासिम ने?
फिर अब आप कहेंगे साहब उन्होंने जुल्म किया, आप कहेंगे उन्होंने जुल्म किया, तो जो आपने पढ़ा वो आप बता रहे हैं, वो ठीक है।
अरे राजा दाहिर की बेटियां अगवा करने वाले बीस हजार हिंदू औरतों को भगा के ले गया, आपका हीरो है?
देखिए,
आप दिल्ली में किताबें छाप के बांट रहे हैं और मेरे सामने कह रहे हैं क्या मस्जिदों में कुछ नहीं होता?
बिल्कुल नहीं होता है।
और महमूद गजनवी
एक महमूद गजनवी को क्या कहेंगे आप?
क्या बताइए तो सर मेरी बात, सोमनाथ कितनी दफा तोड़वाएंगे आप?
वो हमारा हीरो है, कल भी हीरो था, आज भी हीरो है और हीरो रहेगा। आप उसकी तारीख में तो उठा के देखो क्यों हुआ ये, ये वाकया क्यों पेश आया।
और तैमूर
हम, हम तैमूर की बात नहीं कर रहे, हम औरंगजेब, औरंगजेब हीरो है हमारा और हीरो रहेगा।
और औरंगजेब बताइए। <laughs> चोर और कातिलों को हीरो बना दिया।
आप क्या बात कर रहे हैं? आप आपके लिए चोर होंगे ना वो, हमारे लिए वो वली है।
भाई बाप का कत्ल किया, बाप का कत्ल किया नहीं किया?
देखिए क्यों किया, क्यों किया?
बेटे का कत्ल किया,
आप ये देखिए कि एक सौ बावन मंदिरों में उन्होंने आज तक जागीरें लगी हुई हैं, औरंगजेब ने लगाई हुई, कहां से?
हज किया उन्होंने?
अरे हज कोई नहीं किया, कोई वजह रही होगी ना।
हज क्यों नहीं किया? फर्ज है ना। अरे पैसे कम पड़ गए।
मौलाना।
अब देखिए तनिक सत्रह बार सोमनाथ का विध्वंस करने वाला गजनवी हीरो है, भारत के हर बड़े मंदिर को तोड़ने वाला औरंगजेब मंदिर संरक्षक है। ऐसे जाहिलों के लिए और इन जाहिलों के थ्रू सूचना जाती है एक आम मुसलमान के पास, जो यह सोचता है कि मस्जिद का उलेमा जो कह रहा है वो सही कह रहा होगा, तो औरंगजेब भाई वली बन जाता है और गजनवी भाई साहब जो हैं वो हीरो बन जाते हैं। परंतु सच्चाई मुस्लिम समाज तक क्यों नहीं पहुंचती, यह नरक द्वार अगले अध्याय में दिखेगा। एक आम मुसलमान पढ़ा लिखा नहीं है, परसेंटेज में तोलना इस सूचना को बेकार है, इसलिए इतना समझ लीजिए कि पढ़ाई लिखाई में मुस्लिम समाज पूरे भारत के अंदर नीचे से प्रथम स्थान प्राप्त करता है गौरव के साथ। इतिहास का ज्ञान मस्जिद में बैठे मौलाना देते हैं। हजार साल राज किया जैसा ब्रह्म ज्ञान, तो गजनबी तो भाई हीरो बनेगा ही और औरंगजेब वली बनेगा। दूसरी तरफ जो स्कूल जाता भी है तो इतिहास की किताब उसे नहीं पढ़ाई जाती है। पता है क्यों? मैं बताता हूं क्यों।
विक्रम संपत से सुनिए।
I mean, uh, the authority as the West Bengal government issuing a circular to the state board or whatever, saying how the books need to be revised. So there were two columns, one saying Ashuddho uh, or impure, and the other saying Shuddho, which was the pure part. So under the Ashuddho came all the excesses, you know, that Mahmud Ghazni uh, demolished the Somnath Mandir, the Shivling was taken away and smashed into pieces and made as steps of masjid. That came under Ashuddho, and Shuddho said this should be deleted. So like that, if you actually see the several pages and pages of correction that was done, uh, maximum amount of it being of Aurangzeb's crimes being whitewashed, uh, it's a it's an exercise as to what distortion and rewriting of history actually is, where all these uncomfortable truths should not be told. Why? Because today's Muslims will feel very bad about it. You should tell them that th- this was how, uh, you know, uh, this civilization was treated. Yeah. Will Durant had called the Islamic conquest of India as one of the bloodiest stories of human history, not just of uh, one our country, but of human history.
Bloodiest.
तो स्कूल जाने वालों से सच छुपा लिया जाता है, ऐसे स्कूल ना जाने वाले मौलाना से सीखते हैं, तो औरंगज़ेब भाई वली ही बनेगा। और औरंगज़ेब के कांड तो बताए जाएंगे नहीं, तो औरंगज़ेब के तो भाई फरमान पढ़ाए जाने तो और भी बड़ी बात है। इस छुपाने का अंजाम पता है क्या होता है, वो आगे बताऊंगा। परंतु प्रश्न यह आता है कि क्या मुस्लिम समाज में एजुकेशन का जो स्तर है वो बढ़ जाए और स्कूल सिलेबस में सच को दिखा दिया जाए तो कैसे फ़र्क पड़ेगा? इस सोच के अंदर आगे देखते हैं। तो जी इस चीज़ को कह नहीं सकते क्योंकि औरंगज़ेब ने जो किया वह ऊपर वाले के हुक्म के अनुसार किया, ऐसा क्लेम करती है इस्लाम पर मौजूद सबसे बड़ी वेबसाइट इस्लाम क्यू ए सऊदी से चलती है, बहुत बड़ी वेबसाइट है। प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कि क्या मूर्ति तोड़ना आवश्यक है? उत्तर दिया गया है किताब और हदीसों के रेफरेंस दे देकर कि भाई मूर्तियाँ तोड़ना आपका दायित्व है। इसके अलावा आयात संख्या अट्ठानवे बटे छः में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि मूर्ति पूजक जो हैं वो सबसे घटिया जीव हैं, ये ऊपर वाले के शब्द हैं। अब किताब में ही ऐसा लिखा गया है जो ऊपर वाले के शब्द हैं तो उसके सामने एनसीईआरटी के सिलेबस की क्या ही औकात रह जाती है। प्रश्न इतना सा है और अगर आप सवाल उठा दोगे इन चीज़ों पर उत्तर देने की बजाय लोग आपको नफरती कहकर भाग जाएंगे। तो यह कारण है कि टूटे हुए मंदिर पर बनी मस्जिद से कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यदि किसी ने अपना मंदिर थोड़ा बढ़ा लिया तो उससे भी I feel the pain you know निकल जाता है। और यही सबसे बड़ी समस्या है मुस्लिम समाज की, जिसका कोई इलाज नहीं है जब तक यह समझ ना आए कि ईश्वर किसी की भाई बापति नहीं है। कोई बिना मूर्ति के मान सकता है और कोई मूर्ति के अंदर मान सकता है, क्योंकि दोनों ही मान रहे हैं। ईश्वर कैसा है यह कोई जानता नहीं है। और तो जब मानना ही है तो सब अपने तरीके से मान लो। और हाँ, अगर किसी ने कहा है कि वो ईश्वर या अल्लाह को जानता है तो वो आपका काट रहा है। आप क्या सोचते हैं, क्या भारत का मुस्लिम समाज इतना छोटा सा सच समझ सकता है या पेन होता रहेगा? कमेंट करके बताइए। नीचे लिंक दिया गया है डॉक्यूमेंट्री चैनल का, बिना सेकंड खोए सब्सक्राइब कर लीजिए। हमें सपोर्ट कर सकते हैं Patreon dot com और ज्वाइन बटन के थ्रू। उनके लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। देख रहे हैं आप aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।